हमारे सनातन संस्कृति और भातिय सभिता की जोती बिश्व भर में जगमगाए सस्क्राइब करें जैस्री कृष्णा दोस्तों स्वागत है आपका मैं आपका दोस्त रभिंदर और आज के एपिसोड में आप थंदेल पर देख चुके हैं आप आजके एपिसोड में एंजल नं-बर 15 पंड्रा नं-बर के वारियों में वाक्त करने वाले हैं, ये आपके लायफ में बहुती nggak परिवटर लाने वाला है, आपके जीवन में चार चान लगने वाले आपको कब चालाग लोगों को दिखाई देता है तो इस मेंभी कोई शक्तिवात नहीं है अगर आपको दिखाई दे रहा है तो निश्यत रुप से आप बहुत चालाग किसिन के आदमी है आप दूसरों को बिवकूफ बनाने में या फिर यू कहूं कि आप अपना काम निकलवाने में बहुत माहर है अगर आप लाइफ में नहीं है तो इस समय आपकी बुद्धी ऐसी है कि आप अपने काम को बहुत आसाली से दूसरों से निकलवा सकते हैं दोस्तों एक प्यारा सा कमेट कर दीजेगा और चैनल पर अगर नए है तो सब्सक्राइब और आपको नई मेरी वीडियो सबसे पहले मिल सकें यह नमबर आपको बताता है कि इसमें देखिए पहरे एक नमबर है जो सूरिका होता है और सूरित तेज काम की शुरुवात आपका प्रुधत्व मतलब कि आप लोगों पर इंप्रेस जमाएंगे ऐसा कुछ दिखाता है एक नमबर पांच नमबर आपकी बुद्धि को दिखाता है आपकी सार्क तकता को दिखाता है आपकी चतुरा गूड रहस है इसलिए है कि एक और पांच को मिलाने पर छे नमबर आता है और छे नमबर शुक्रदेब का होता है शुक्रदेब आपको सांसारिक सभी सुकसादन देते हैं जिनके आप च्वाइस करते हैं आपकी खौइसे हैं लगजरी लाइफ जीने की आपकी खौइसे है इस कारती है कि आपके भविश में आपकी बहुत से इच्छाय पूरी हो जाएंगी अब मैं बात करूँ कि अमेजिंग कैसे है यह बहुत ही गोड रहस है पतलब की रहस में ही नमबर है कैसे और जो सुक्र देव है वो सुक्र देव दैति गुरु है अर्थात्बु दैति गुरु होने की बज़े से वो काले जादु का भी इस्तमाल करते हैं और इसी कारड यह रहस में नमबर है इस कारथ यह है कि आप भविश में अपना काम निकलवाने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं एक दोस्त की नजर से साहत अदू या बात कहूं तो आपको किसी भी वक्ति को बेवकूप मत मनाईएगा और ना ही काले जादु का इस्तमाल कीजिएगा क्योंकि सीधी बात यह है कि करम पर सबसे ज़्यादा मैं विश्वार सकता हूँ अगर आप किसी के साथ छल करेंगे तो छल के वद्जने शित रूप से कहीं आपको भी छल ही मिलेगा यह वासत है कि यह वक्त ऐसा है कि आप किसी भी व्यक्ति से अपना काम निकलवा सकते हैं अपनी प्रतिवाहों के अपने तेज के माध्यम से आपने जो एक तेज एनरजी आपकी बन रही है इस वक्त आपके पास जो बात करने का जजवा या जो चेहरे पर एक तेज आ रहा है या जो आपकी सात रुखता अर्धात आपकी बुद्धी जो सार्क हो रही है उससे आप दूसरे विक्ति को बहुत आसानी से अपनी वातों में उल्जा कर काम निकलवा सकते हैं लेकिन किसी दूसरे का बुरा ना हो इस हग तक आप कुछ भी करें प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि इस से परमात्मा आपको किसी भी प्रकार का दोसी नहीं ठहराएंगे लेकिन जहां पर आप अपने काम को निकलवाने के लिए दूसरों को नुक्सान पहुंचाने लगते हैं तो फिर वो कहीं न कहीं आपको भी जहलना पड़ता है क्योंकि कर्म का ऐसा चक्र है कि आप दूसरे के साथ करेंगे तो भविश्म आपको निश्यत रूप से देखने को मिलेगा मेरी यही सला है कि आप दूसरों के साथ बोरा ना करें हाँ पर इस नंबर के मार्धिन से आज के लिए नहीं जैजरी क्रिश्ना